नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको गंगा दशहरा के व्रत कथा कहने जा रही हूँ। यह कथा जेठ मास शुक्ल पक्ष दशमी को सुनने जाने वाली है। यह कथा गंगा दशहरा व्रत में सुनने जाने वाली है। तो चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और गंगा दशहरा की कथा के बारे में जानते हैं। गंगा दशहरा भारत में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। यह माँ गंगा के धरती पर अवतरण का दिन माना जाता है। हिंदू धर्म में माँ गंगा को बेहद पवित्र नदी कहा जाता है। ऐसी मान्यता है कि इस नदी में स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार गंगा दशहरा ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को आता है। शास्त्र के अनुसार इसी दिन माँ गंगा राजा भागीरथ के कहने पर धरती पर अवतरित हुई थी। इस दिन माँ गंगा की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। गंगा दशहरा की पौराणिक कहानी। पौराणिक कथा के अनुसार प्राचीन काल में अयोध्या में राजा भागीरथ रहते थे। आपको बता दें, उन्हें भगवान श्री राम का पूर्वज माना जाता है। एक बार की बात है, राजा भागीरथ को अपने पूर्वजों की तर्पण करने के लिए गंगा जल की जरूरत पड़ी। उस समय माँ गंगा सिर्फ स्वर्ग में ही बहा करती थी। यह सोचकर राजा भागीरथ ने माँ गंगा को धरती पर लाने के लिए कई वर्षों तक कठोर तपस्या की, लेकिन फिर भी उन्हें कोई सफलता नहीं मिली। यह देखकर राजा भागीरथ हिमालय पर चले गए और वहां जाकर वह फिर से कठोर तपस्या में लीन हो गए। उनकी कठोर तपस्या को देखकर मां गंगा बेहद प्रसन्न हुए और उन्हें आशीर्वाद देने के लिए वहां प्रकट हुए। राजा भागीरथ मां गंगा को अपने समक्ष देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने मां गंगा को धरती पर आने को कहा। यह सुनकर मां गंगा उनके आग्रह को स्वीकार कर लिया। लेकिन राजा भागीरथ के सामने एक बहुत बड़ी समस्या खड़ी हो गई। मां गंगा का वेग बहुत ज्यादा था। यदि वह धरती पर आती तो पूरी धरती तबाह हो जाती। उनके इस परेशानी को सिर्फ महादेव यानी भगवान शिव ही दूर कर सकते थे। राजा भागीरथ को जब इस बात का पता चला, तब उन्होंने भगवान शिव की तपस्या करनी शुरू कर दी। एक साल तक राजा भागीरथ भगवान शिव की कठोर तपस्या करते रहे। कभी वह पैर के अंगूठे पर खड़े होकर तपस्या होते थे तो कभी बिना खाए। राजा भागीरथ की इस कठोर तपस्या को देखकर भगवान शिव बहुत प्रसन्न हुए और उनके आग्रह को स्वीकार कर लिए। तब ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल से मां गंगा की धारा प्रवाहित की। तब भगवान शिव ने मां गंगा को अपनी जटा में बांध लिया। लगभग बत्तीस दिनों तक मां गंगा शिवजी की जटा में बहती रही। ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को भगवान शिव ने अपनी एक जटा खोली और गंगा माता को धरती पर जाने को कहा।
तब राजा भगीरथ ने माँ गंगा को धरती पर आने के लिए हिमालय के दुर्गम पहाड़ियों के बीच रास्ता बनाया। जब माँ गंगा पहाड़ से मैदानी इलाके में पहुंची, तब राजा भागीरथ ने गंगा के जल से अपने पूर्वजों का तर्पण किया और उन्हें मुक्ति दिलाई। जिस दिन माँ गंगा धरती पर अवतरित हुई थी, वह ज्येष्ठ महीने के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि। तभी से इस दिन माँ गंगा की विशेष पूजा की जाती है। तो इस प्रकार हमारी गंगा दशहरा की व्रत कथा संपन्न हुई। बोलो गंगा मैया की जय, बोलो महादेव की जय, बोलो शिव भगवान की जय। दोस्तों, आपको यह कथा अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने फैमिली ग्रुप पर शेयर कर दे, जिससे वह भी यह कथा सुन लेवे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल पर आपको सभी व्रत त्योहार की कथाएं उपलब्ध होगी। इन कथाओं को आप अपने व्रत में सुन सकते हैं। धन्यवाद।